हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रेकिट पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम रीट 2020 के बारे में निम्न तीन चार चीज़ों को लेकर बात करेंगे। सबसे पहले तो बात करेंगे कि उपेन्द्र यादव ने आमरण अनशन की घोषणा कर दी है कि विज्ञप्ति अगर नहीं निकली तो हम आमरण अनशन की शुरुआत करेंगे। इसके अलावा एक सबके मन में एक ये ज़रूर रहता है कि बात की लगभग कितने पद वो आ सकते हैं, लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड में पदों की संख्या क्या हो सकती है। तो आप सबको पता है कि इकतीस हज़ार पद हैं टोटल, उसमें से कितने पद आएंगे दोनों लेवलों में, तो हम इस वीडियो में इसके बारे में भी बात करेंगे। इसके अलावा आप सबको पता है कि अभी जो एग्ज़ाम के रिजल्ट आ रहे हैं उन सभी में लगभग तीन गुना अभ्यर्थियों को किया जा रहा है पास, क्योंकि मुख्यमंत्री ने अभी कुछ समय पहले घोषणा की कि तीन गुना अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा। ये वही सिस्टम है जैसे आपको पता भी होगा कि सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड है, इसमें लगभग डेढ़ गुना या दो गुना विद्यार्थियों को पास किया जाता था, लेकिन अब है करंट में ये चीज़ कर दी है दो गुना से बढ़ाकर इसको तीन गुना कर दिया है। तो इस बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। और सबसे लास्ट में हम बात करेंगे रीट लेवल फर्स्ट में b.Ed वालों को शामिल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, तो इसके संबंध में भी हम पूरी विस्तारपूर्वक बात करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए। और मैं आपसे कहना चाहता हूँ, अगर आप रीट की तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना चाहिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको एक तो ऑथेंटिक और जिसमें लगभग 99% सत्यता होती है, क्योंकि हम अभी अनुमान ही लगा सकते हैं तो 100% जो चीज़ें करेंगे वो तो गवर्नमेंट करेंगी और आपको विज्ञप्ति में पता चलेगा, लेकिन जो 99% सत्यता होती है अनुमानों में वही आपको बताए जाते हैं, 100% ऑथेंटिक न्यूज़ दी जाती है। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि न्यूज़ तो आपको कहीं पर भी मिल जाएगी और भी किसी चैनल पर भी मिल जाएगी, लेकिन इस चैनल पर आपको लास्ट तीन चार सालों में किसी भी राज्य के अंदर जो भी टेट की एग्जाम हुई हो उसके psychology के कंप्लीट क्वेश्चन और उसी राज्य के जो स्टेट के बोर्ड के द्वारा जो ऑथेंटिक आंसर की दी जाती है उस आंसर की के अनुसार आपको आंसर बताए जाते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही एक बेनिफिट वाली चीज़ होगी, तो आपको ज़रूर वो क्वेश्चन है वो देखने चाहिए। बाकायदा प्लेलिस्ट बनी हुई है अलग अलग, जैसे मैं बात करूँ Htet की, रीट वाले और Rtet वाले लगभग सभी पेपर वो हमने कर लिए हैं। इसके अलावा Htet कंप्लीट हो चुकी है और यूपी टेट के भी पाँच सालों के जो पेपर थे लास्ट में 2016 से लेकर 2019 तक जितनी भी एग्जाम हुई हैं वो सब हमने कर लिए हैं, तो आप उनको ज़रूर देखें, आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा वो मिलने वाला है। अब हम बात करते हैं दोस्तों, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं कि इस वीडियो में हम क्या-क्या करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं उपेन के द्वारा जो घोषणा की गई है वो क्या है। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले अभी भी का ये ट्वीट है कि 20 दिसंबर 2020 से पहले अगर रीट 2020 की विज्ञप्ति जारी नहीं होती है तो मैं रीट 2020 की विज्ञप्ति के लिए आमरण अनशन पर बैठूंगा और 11 लाख बेरोजगारों के साथ गलत नहीं होने दूंगा। आप चाहे तो ये स्क्रीनशॉट सेव कर लेना, हम आंदोलन की घोषणा नहीं करते हैं, कुछ करके भी दिखाते हैं और यही हमारी पहचान है। तो दोस्तों ये तो घोषणा हुई उपेन्द्र यादव की। अब हम बात करते हैं इस पे कि क्या निष्कर्ष निकलता है। तो दोस्तों आप सबको पता है कि आचार संहिता हटने के बाद भी लगभग आठ से दस दिन का टाइम है वो गवर्नमेंट को दे दिया है। बीस दिसंबर की बात हो रही है इस वीडियो में, तो लगभग आठ दस दिनों में आप सबको पता है कि फाइल है वो दो बार चुनाव आयोग के पास भेजी जा चुकी थी। तो इसका मतलब ये है कि पूरी फ़ाइल है वो रेडी है, सिर्फ़ घोषणा करनी है। तो अनुमति के लिए भेजी जाती है और फ़ाइल है वो एकदम पूरी तैयार है। तो आराम से गवर्नमेंट के पास एक दिन का टाइम ही बहुत होता है। आचार संहिता हटने के तुरंत बाद विज्ञप्ति है वो जारी हो सकती है। इसकी सौ परसेंट संभावना है कि शायद ही बीस तारीख है वो आए, इससे पहले ही आपको पंद्रह दिसंबर के आसपास है वो विज्ञप्ति आराम से देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं दोस्तों एग्ज़ाम डेट की। तो एग्ज़ाम डेट के संबंध में सबसे पहले दोस्तों उस दिन ही मैंने आपको वीडियो के माध्यम से अवगत करा दिया था, जिस दिन उपेन्द्र यादव ने ये बोला था कि एग्ज़ाम वो मई जून में होने की संभावना है। दोस्तों उस दिन ही आप देख सकते हैं, उसी दिन मैंने उस वीडियो में जो ये न्यूज़ आपको दी थी, उस वीडियो में मैंने आपको बता दिया था कि एग्ज़ाम वो मार्च और अप्रैल में कन्फर्म भी होगी और इसमें ज़्यादा संभावना वो मार्च लास्ट की, अप्रैल की भी नहीं बोल रहा हूँ मैं, मार्च लास्ट की ज़्यादा संभावना है, क्योंकि अप्रैल लास्ट में और मई में एग्ज़ाम वो कभी भी हो सकती है। क्या पता कि जैसे कॉलेज वाली एग्ज़ाम हो जाए या फिर बोर्ड वाले एग्ज़ाम भी हो सकते हैं मई या जून में, तो एग्ज़ाम वो लगभग चांस यही है कि मार्च लास्ट में हो और हो सकता है अप्रैल में भी हो। तो मार्च और अप्रैल तो लगभग पास ही हैं, तो क्या पता पंद्रह बीस दिनों के अंदर कभी भी एग्ज़ाम हो सकती है। तो आप पंद्रह मार्च का मानकर ही तैयारी करें कि हमारी एग्ज़ाम है वो पंद्रह मार्च को होने वाली है। तो ये बात कर ली दोस्तों हमने एग्ज़ाम डेट को लेकर की और उपेन्द्र यादव की घोषणा की। अब हम बात करते हैं, हमारा दूसरा बिंदु था कि कितने पद आएँगे लेवल फ़र्स्ट और लेवल सेकंड में। तो दोस्तों हम पदों के बारे में बात करते हैं तो पदों की संख्या आप सबको पता है कि मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी लगभग इकतीस हज़ार पद हैं वो आने वाले हैं। अब बात करते हैं कि टोटल पद हैं वो इकतीस हज़ार हैं, लेकिन वर्तमान में जो थर्ड ग्रेड के जो पद खाली हैं टोटल वो बयालीस हज़ार के पार है, संख्या पहुँच चुकी है, जिसमें लेवल फ़र्स्ट के पद हैं वो लगभग बाईस हज़ार हैं और लेवल सेकंड के पद हैं वो बीस हज़ार हैं। अब किस ज़िले में कितने पद खाली हैं इसके संबंध में वीडियो मेरा बनाया हुआ है, आप ज़रूर देख सकते हैं कि आपके ज़िले में कितने पद खाली हैं, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, तो आप वहां से ज़रूर देखें। इसके अलावा हम बात करते हैं कि लेवल फ़र्स्ट में और लेवल सेकंड में इन पदों में से कितने पद आ सकते हैं। तो दोस्तों लेवल फ़र्स्ट में डेफिनेटली पदों की संख्या, खाली पदों की संख्या ज़्यादा है, तो लेवल फ़र्स्ट में पद भी हैं वो ज़्यादा आने वाले हैं। लेवल फ़र्स्ट में पदों की संख्या वो लगभग सोलह हज़ार के आसपास रहेगी और लेवल सेकंड में पदों की संख्या है वो पंद्रह हज़ार के आसपास रहेगी। लेवल सेकंड में पद हैं वो पंद्रह हज़ार आएंगे और लेवल फ़र्स्ट में पद हैं वो सोलह हज़ार आएंगे। ये भी दोस्तों कन्फर्म है कि लगभग पदों की संख्या वो लेवल फ़र्स्ट में ज़्यादा रहेगी। अब इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि दोस्तों लेवल फ़र्स्ट में पदों की संख्या वर्तमान में ज़्यादा है, बाईस हज़ार के लगभग पद हैं वो लेवल फ़र्स्ट में खाली हो चुके हैं और लेवल सेकंड में वर्तमान समय में लगभग बीस हज़ार के पद हैं वो खाली हैं। तो ये बात हो गई दोस्तों लेवल की कितने पद हैं वो आ सकते हैं। लेकिन अब एक अनुमान मैं आपको अपनी तरफ से ये लगा रहा हूँ कि जो मैंने ज़िलों के वाइज आपको वैकेंसी है वो बताई थी कि किस ज़िले में कितने पद खाली हैं, तो आप उसका लगभग पिछहत्तर से अस्सी परसेंट निकाल लीजिए।
वो पद हैं वो आपको देखने को मिलेंगे विज्ञप्ति में। जैसे मैं बात करूँ सीकर ज़िले की, तो सीकर ज़िले में मान लीजिए कि वर्तमान में सौ पद खाली हैं लेवल फ़र्स्ट के, तो आपको पदों की संख्या लगभग सत्तर या अस्सी के आसपास देखने को मिलेगी। उसमें भी एक और चीज़ ये है कि शेखावाटी एरिया है या फिर जयपुर के आसपास के ज़िले हैं, वहाँ पे टीचर्स की संख्या अच्छी है सरकारी स्कूलों में, तो इसकी बजाय पदों की संख्या वो ज़्यादा आएगी पश्चिमी राजस्थान में, जैसे जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर, जोधपुर, इन ज़िलों में पदों की संख्या ज़्यादा आएगी क्योंकि वहाँ पे वास्तव में टीचर्स की संख्या वो बहुत ही कम है स्कूलों में, तो वहाँ पे पद वो ज़्यादा आएँगे बजाय इस एरिया के कि शेखावाटी एरिया है या फिर हम बात करें हनुमानगढ़ है, चूरू है, और चूरू तो शेखावाटी में आएगा, और जयपुर के आसपास के ज़िले हैं वहाँ पे पदों की संख्या आपको कम देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं दोस्तों तीसरी चीज़ की, जो तीसरा टॉपिक है कि रिट में तीन गुना अभ्यर्थियों को किया जाएगा पास। तो ये भी बात दोस्तों आप सबको पता है कि कंफर्म है कि तीन गुना अभ्यर्थियों की लिस्ट आएगी सबसे पहले। तो तीन गुना अभ्यर्थी आप सबको पता है कि वर्तमान समय में जो भी रिजल्ट आ रहे हैं उसी में ये निर्णय वो मतलब लागू हो चुका है और तीन गुना ही रिजल्ट निकाले जा रहे हैं। जैसे हम बात करें लाइब्रेरियन का अभी अभी रिजल्ट आया कुछ समय पहले, एक महीने पहले शायद आया था रिजल्ट, उसमें तीन गुना ही बुलाए गए थे। तो तीन गुना का मतलब ये हो गया कि लगभग इकतीस हज़ार वैकेंसी आती हैं तो एक लाख बच्चे हैं वो बुलाए जाएंगे, एक लाख बच्चे। तो दोस्तों आप सबको पता है कि तैयारी करने वाले भी लगभग इतने ही बंदे होते हैं, लगभग बीस से पच्चीस परसेंट का रेशियो रहता है। कुल फार्मों में से लगभग पच्चीस से तीस परसेंट ही तैयारी करते हैं, तो लगभग बारह तेरह लाख फार्म भरे जाएंगे, उसमें से तैयारी करने वाले बंदे हैं वो लगभग दो तीन लाख होंगे, तो एक लाख बंदों का सिलेक्शन हो जाएगा। अब किस में होगा? प्रोविजनल लिस्ट में। उसके बाद कागज़ चेक किए जाएंगे और लास्ट में जैसे इस बार ये सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड में जो प्रोसेस अपनाई गई थी वही प्रोसेस आपको रिट में भी देखने को मिलेगी। सबसे पहले एक लाख अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा, उसके कागज़ चेक किए जाएंगे, उनकी योग्यता सब देखी जाएगी कि b.Ed पहले की है, एसटीसी पहले की है, उसके बाद सही फार्म भरा है, तो अगर सही है, काबिल है तो उसको पास किया जाएगा। और लास्ट में फिर मेन लिस्ट आएगी इकतीस हज़ार पदों की डिस्ट्रिक्ट वाइज। तो आप सब सकते हैं, समझ सकते हैं कि इस प्रोसेस में काफ़ी टाइम लगेगा और कागज़ वगैरह चेक करने में और फाइनल रिजल्ट आने में लगभग, मैं आज ही बता रहा हूँ आपको, बारह महीने का समय है वो आराम से निकल जाएगा। आपको पता है कि लगभग फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की मैं बात करूँ तो मात्र दस दस बारह बारह बीस बीस हज़ार विद्यार्थी थे, उसमें ही टाइम लगा दिया गवर्नमेंट ने एक साल का, तो रेट में तो एक लाख अभ्यर्थी हो जाएंगे। तो एक लाख अभ्यर्थियों में बारह महीने का टाइम तो आराम से निकल जाएगा। और गवर्नमेंट को मतलब इसी सोच के साथ मेरे को लगता है कि ये काम इन्होंने अपनाया है और वेटिंग लिस्ट हाथ में निकाल देते हैं, उसका कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। क्योंकि आप सबको पता है कि सेकंड ग्रेड की ज्वाइनिंग है वो दो तीन महीने पहले हुई थी और अभी तक उसकी वेटिंग लिस्ट नहीं आई है। तो इसका फिर फ़ायदा क्या है कि दो गुना पास किए थे, उसकी उस चीज़ का फ़ायदा क्या निकला कि उन्होंने तभी यही बात बोली थी कि हम वेटिंग है वो साथ के साथ निकालेंगे, तो उनको ज्वाइनिंग नहीं दे रहे हैं, तो फिर मतलब क्या है वेटिंग निकालने का? वेटिंग आप बारह महीने बाद ही निकाल देते, कम से कम जो लगे हैं उनको तो फ़ायदा होता और वो जल्दी ज्वाइनिंग कर पाते। अब इसका आप इसको और आसान भाषा में ये भी समझ सकते हैं, जैसे आप बात करूँ फर्स्ट ग्रेड की, तो आप सबको पता है कि फर्स्ट ग्रेड का जो प्रोविजनल लिस्ट का रिजल्ट है वो अब से लगभग तीन चार महीने पहले आया था। अब चार पाँच महीने उन्होंने प्रोविजनल लिस्ट से फाइनल रिजल्ट के चक्कर में निकाल दिए। अभी आप सबको पता है कि एक सप्ताह में एक रिजल्ट आ रहा है, अभी मात्र दो सब्जेक्ट का रिजल्ट आया, तो इस हिसाब से बीस सब्जेक्ट का रिजल्ट आने में लगभग जनवरी का महीना वो निकाल देंगे। फिर वापस से कागज़ चेक होंगे और उसके बाद ज्वाइनिंग की प्रक्रिया होगी, काउंसलिंग की प्रक्रिया होगी। तो आप समझ सकते हैं कि प्रोविजनल लिस्ट के चक्कर में लगभग गवर्नमेंट को बारह महीने एक्स्ट्रा मिल जाते हैं और उसको बहाना मिल जाता है कि अभी तक तो ये प्रोसेस होगी, वो प्रोसेस होगी, और उसी चक्कर में रेट में है और भी ज़्यादा समय बर्बाद होगा, क्योंकि दो गुना थे वहाँ पे और मात्र दस हज़ार स्टूडेंट थे और रेट के अंदर तो आप सबको पता है कि तीन गुना कर दिया और लगभग एक लाख स्टूडेंट हो जाएंगे। तो आप समझ सकते हैं कि बारह महीने मैं शायद कम बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा टाइम भी आपको देखने को मिल जाएगा कि रिजल्ट के चक्कर में और बाद में ज्वाइनिंग के जो मध्य का जो टाइम होता है वो बारह महीने का आराम से गुजर जाएगा। तो ये आप सक, समझ सकते हैं कि गवर्नमेंट की मतलब किस भावना के साथ ये काम कर रही है वो तो गवर्नमेंट जाने, लेकिन एक्चुअल में जो विद्यार्थियों का समय है वो ज़्यादा बर्बाद हो रहा है मेरे अनुसार तो। और आप भी अपनी राय वो कमेंट बॉक्स के अंदर दे सकते हैं, आपका हार्दिक स्वागत है, आप ज़रूर दें अपने विचार। अब हम बात करते हैं दोस्तों लास्ट टॉपिक की, रीट लेवल फर्स्ट में बीएड वालों को शामिल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों मेरी कोई जाति दुश्मनी नहीं है एसटीसी वालों से और कोई विशेष लगाव नहीं है बीएड वालों से, लेकिन एक्चुअल में मैं आपसे कहूँ एकदम शत प्रतिशत मतलब न्यूट्रल होके तो डेफिनेटली बीएड वालों को शामिल किया जाएगा। उसके पीछे दो रीज़न है और दोनों के लिंक मैं मतलब वीडियो बनाया हुआ है, दोनों के लिंक आपको आई बटन में मिल जाएंगे, आप ज़रूर देखिए। हम सबसे पहले बात करते हैं पटना हाई कोर्ट की। तो आप सबको पता है कि लास्ट ईयर ये मतलब कोर्ट में चली गई थी थर्ड ग्रेड की भर्ती बिहार में, तो वहाँ पे पटना हाई कोर्ट का ये डिसीजन आया है, अभी लास्ट शायद लास्ट मंथ में आया था रिजल्ट डिसीजन इसका। तो डिसीजन में पटना हाई कोर्ट ने साफ-साफ कहा है कि आपको किसी भी तरीके से आप कुछ भी करें, लेकिन कोई मतलब आपको सिर्फ इसी तरीके से लास्ट रिजल्ट निकालना है बीएड वालों को शामिल करते हुए, एक भी नहीं चलेगी। उसमें जो बिहार बोर्ड के द्वारा ये कहा गया था कि हम सबसे पहले एसटीसी वालों से ये पद भरेंगे, उसके बाद अगर शेष पद रह जाएंगे और जिसमें एसटीसी वाले अभ्यर्थी हैं वो अगर एलिजिबल नहीं होते हैं तो हम बीएड वालों को शामिल करेंगे। लेकिन ये बात भी नहीं चली थी और पटना हाईकोर्ट ने साफ-साफ ये निर्णय दिया था कि आप को सिर्फ यही आपके पास उपाय है कि आप सबसे पहले मतलब शुरू से आप रिजल्ट तैयार करें और जिसमें बीएड वालों को आपको शामिल करना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट की। उत्तर प्रदेश में भी दोस्तों ऐसा ही एक कुछ हुआ था केस, और इसमें भी साफ-साफ निर्णय इलाहाबाद कोर्ट ने ये दिया था कि आपको बीएड वालों को शामिल करना पड़ेगा। उसके बाद किसी विद्यार्थी ने एसएलपी दायर की सुप्रीम कोर्ट में, तो उसका रिजल्ट भी, उसका डिसीजन भी दोस्तों अभी लास्ट वीक में ही आया था और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कहा कि एनसीटीई के गाइडलाइन के अनुसार आपको बीएड वालों को लेवल फर्स्ट में शामिल करना पड़ेगा। तो आप समझ सकते हैं कि राजस्थान में भी यही होगा, अगर पहले नहीं होगा, विज्ञप्ति में नहीं होगा तो बाद में अभ्यर्थी वो कोर्ट के माध्यम से कराएंगे, लेकिन होगा यही। तो आपके पास आप कहेंगे कि यार बीएड मतलब एसटीसी वालों के पास उपाय क्या है, क्योंकि समझ सकते हैं एसटीसी वालों के साथ बहुत ही बुरा हो रहा है। क्यों बुरा हो रहा है? क्योंकि उनके पास सिर्फ एक रिट की वैकेंसी होती है।
क्योंकि आप सबको पता है कि सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड में बीएड है वो अनिवार्य होती है, एसटीसी वाले अभ्यर्थी वहाँ पे नहीं लग सकते, तो उनके पास सिर्फ एक ऑप्शन रहता है रीट का, वो भी उनसे अब छिन जाएगा, बीएड वाले वहाँ पे भी एलिजिबल हो जाएंगे। तो उनके साथ ये बहुत ही बुरी चीज़ हो रही है, लेकिन उपाय इसका कुछ नहीं है। उपाय यही है कि आप अपनी तैयारी को थोड़ा और बढ़ाएँ और जो आपने मन में जो टारगेट रख रखा था कि हमको 115 लाने हैं या 120 लाने हैं, उसमें आप प्लस पाँच कर दें, इससे ज़्यादा फ़र्क है वो नहीं आएगा। प्लस दो या तीन नंबर का डिफरेंस आ सकता है आपकी कट ऑफ में, इससे ज़्यादा का बिल्कुल नहीं आने वाला है। इसलिए आपको घबराना नहीं है, आपको अपनी तैयारी में थोड़ा और जोर लगाना है और आप ये मान के चलो कि जो आपका टारगेट था उसमें प्लस तीन या चार नंबर और जोड़ लीजिए, आपको इतने क्वेश्चन ज़्यादा सही करने पड़ेंगे, इससे ज़्यादा का डिफरेंस नहीं आएगा। अगर आपने अपना टारगेट 120 का चुन रखा था तो आप 125 की तैयारी करें और आपने अगर 115 की सोच रखी थी तो आप 120 तक जाने की कोशिश करें, इससे ज़्यादा का डिफरेंस है वो नहीं आने वाला है। तो दोस्तों मैंने लगभग सभी मुद्दे हैं वो आपके मतलब क्लियर करने की कोशिश की है कि लगभग विज्ञप्ति के उपनयन की हमने बात कर ली है, कितने पद आएंगे। तो दोस्तों इकतीस हज़ार टोटल पद की घोषणा किया, उसमें से लेवल फर्स्ट के पद हैं वो ज़्यादा आएंगे, लेवल सेकंड के कम आएंगे। अब लेवल सेकंड में सब्जेक्ट वाइज पदों की संख्या भी मैं आपको जल्दी वीडियो के माध्यम से अवगत कराऊंगा कि लगभग कितने पद आने की संभावना है, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और हमने बात कर ली कि तीन गुना अभ्यर्थियों को किया जाएगा रीट में पास, ये बात भी दोस्तों सौ परसेंट सच है कि तीन गुना अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे प्रोविजनल लिस्ट के अंदर और लेवल फर्स्ट में बीएड वालों को सौ परसेंट शामिल किया जाएगा। अब आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, क्योंकि तीन तीन कोर्टों का डिसीजन आ चुका है और सबसे ऊपर सबसे इसमें बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट का भी निर्णय आ चुका है, तो अब गवर्नमेंट के पास कोई उपाय नहीं है, उनको शामिल करना ही पड़ेगा। इसलिए आपके पास यही उपाय है कि आप अपनी तैयारी को थोड़ा और एडवांस करिए और तीन से चार नंबर ज़्यादा लाने की कोशिश करिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो आप लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं जल्दी दूसरे वीडियो में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।